नमस्कार, आप देख रहे हैं Akhbar Jagat. जम्मू-कश्मीर में अनुच्छेद 370 को हटाने के फैसले के बाद उससे सबसे ज्यादा मिर्ची पाकिस्तान को लगी है। पाकिस्तान को ये बात हजम ही नहीं हो रही है। यही कारण है कि वो दुनिया के हर देश के आगे गुहार लगा रहा है। अभी हाल ही में संयुक्त अरब अमीरात यानी UAE के प्रधानमंत्री ने नरेंद्र मोदी को अपने देश के सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ जायद से नवाजा, लेकिन पाकिस्तान को ये रास नहीं आया। पहले तो वहां के सीनेट ने UAE का विरोध करने की बात कही, लेकिन कुछ ही घंटों बाद विदेश मंत्री ने UAE से बात करने को कह दिया। दरअसल पाकिस्तान को लगता है कि जम्मू-कश्मीर में जो हो रहा है उस पर दुनिया को उसका साथ देना चाहिए, खासकर UAR जैसे मुस्लिम देशों को उसके साथ खड़ा होना चाहिए और भारत की आलोचना करनी चाहिए। पीएम मोदी को ऑर्डर ऑफ जायद से नवाजे जाने के बाद अब पाकिस्तान UAE के सामने जम्मू-कश्मीर के मसले को उठाएगा। पाकिस्तानी विदेश मंत्री शाह mahmood qureshi जल्द ही UAE के विदेश मंत्री से मुलाकात करेंगे। आपको बता दें कि नरेंद्र मोदी को जब UAE के crown prince Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan से ये सम्मान मिला तो पाकिस्तान सीनेट के चेयरमैन सादिक संजरानी ने अपना UAE दौरा रद्द कर दिया। ये दौरा पीएम मोदी को सम्मान दिए जाने के विरोध में रद्द किया गया था। उनका कहना है कि अगर वह UAE जाएंगे तो कश्मीर के लोगों को दुख पहुंचेगा। इसके बाद रविवार शाम को पाकिस्तानी मीडिया से बात करते हुए वहां के विदेश मंत्री शाह mahmood qureshi ने कहा कि कोई भी देश किसी भी देश के साथ संबंध रख सकता है, हम उसमें कुछ नहीं कर सकते। अगर UAE या बहरीन भारत से संबंध बनाते हैं तो ये उनका फैसला है, क्योंकि उन देशों के व्यापारिक संबंध है। विदेश नीति में धार्मिक मसले काम नहीं आते हैं। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि वह जल्द ही UAE जाएंगे और वहां के विदेश मंत्री से मुलाकात करेंगे और जम्मू-कश्मीर के हालात के बारे में बताएंगे। हालांकि पाकिस्तान को ये भी याद रखना चाहिए कि UAE पहले ही अनुच्छेद 370 के मसले को भारत का आंतरिक मामला बता चुका है। ऐसे में पाकिस्तान को वहां से पहले ही झटका लग चुका है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी को भारत और UAE के बीच संबंधों को बेहतरीन बनाने के लिए वहां के सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ जायद से नवाजा गया है। इसके अलावा बहरीन ने भी पीएम मोदी को हाल ही के दौरे पर सम्मानित किया है। रिपोर्ट Akhbar Jagat.